जमीयत में जो तकरीरें पेश की गई उसका समर्थन लोग कर रहे थे। Siddharth Nath Singh हमारे साथ जुड़ गए हैं, BJP के नेता हैं, इस पर ज्यादा बातचीत के लिए। सर बहुत बहुत स्वागत है आपका Times now Navbharat पर।
जी धन्यवाद।
आज जो जमीयत की ओर से बातें कही गई हैं, क्योंकि हमने अपने दर्शकों को सुना है कि किस तरीके से अब उसके समर्थन में भी आवाजें उठने लगी हैं, कांग्रेस पार्टी समर्थन कर रही है उन तकरीरों का, उस समाज से जुड़े हुए लोग समर्थन कर रहे हैं। ये जो बातें कही गई हैं ये देश में किस दिशा में ले जाने के लिए कही गई हैं?
देखिए, जब राजनीतिक दल इस चीज का देवबंद का समर्थन करते हैं तो वो अपनी जो अल्पसंख्यक राजनीति है, तुष्टिकरण, उसको उसका परिचय देते हैं और उसी के लिए वो बल भी देते हैं और आवाज उठाते हैं।
जी,
जहां तक कि देवबंद में लोग हैं जो बोल रहे हैं इस प्रकार की, ये एक ट्रेंड करके प्रोग्राम चल रहा है, क्योंकि पूरे भारत में ऐसा कोई माहौल नहीं है जहां पर किसी भी समुदाय के, किसी भी जाति के लोगों को प्रताड़ित किया जा रहा है या सरकार ऐसी नीति योजनाएं बना रही है, चाहे वो केंद्र हो या राज्य के अंदर भाजपा की सरकारें हो, जो उनको अलग थलग करती हैं।
जी, जी,
आज हमारे प्रधानमंत्री जी का जो सिद्धांत है, सबका साथ सबका विकास सबके विश्वास के साथ काम करना, उसी योजनाओं से काम करते हैं। आज के ही हम लोग आयुष्मान भारत की बात करें तो सब काफी उनको ही काट जाता है। इसके साथ साथ कहीं हम घर प्रधानमंत्री आवास की बात करें, सौभाग्य योजना जो बिजली की है, उज्ज्वला योजना जो गैस की है, ये सब चीजें जो है वो एक प्रकार से उसमें सहभागिता होती है अल्पसंख्यक समाज की और अच्छी होती है, कहीं भेदभाव नहीं है। ये नहीं कहा जाता इस जाति को देंगे या इस धर्म को देंगे, इनको अलग करेंगे, लेकिन ये भड़काने का एक तरीका है जिससे कि वो वोट बैंक बना रहे और अपना वो उल्लू सीधा करता रहे।
और ना सिर्फ भड़काने का काम किया जा रहा है Siddharth Nath Singh जी, बल्कि प्रस्ताव इसके लिए पास किए गए। उसमें एक बड़ा प्रस्ताव यह था कि मस्जिदों और इबादत गाहों पर प्रस्ताव लाए जाएंगे। तो ये क्या देश के कानून से अलग होगा? क्या ये लोग अपनी एक अलग तरीके से एक लेगेसी बनाने की यहां पर कोशिश कर रहे हैं?
देखिए, जो हम लोग के प्रशासन है, अधिकारी हैं, धर्मगुरु हैं, उन लोग से बातचीत जरूर करके ये चीजों को समझाया जाएगा कि ये सांप्रदायिक माहौल ना बनाया जाए।
जी,
कोर्ट में मैटर है और कोर्ट में जब मैटर होता है तो हम लोग को सबको विश्वास करना चाहिए कि कोर्ट का क्या निर्णय होएगा। ये कोई भारतीय जनता पार्टी की सरकार का निर्णय नहीं होता है और सौहार्द बना रहता है। और ये हमने देखा भी है कि अयोध्या का जब वर्डिक्ट आया था सुप्रीम कोर्ट से, तो पूरे देश ने इसका स्वागत किया था, पूरे समाज ने और हर धर्म के लोगों ने इसका स्वागत किया था।
जी, बिल्कुल।
मगर माहौल बिगाड़ने का जो काम कर रहे हैं लोग, क्योंकि खुशहाली है, वो अपना ही जो एक प्रकार से रोटियां जो सेकनी होती है वो काम कर रहे हैं, इसलिए भड़कावे में किसी को भी नहीं आना चाहिए।
बिल्कुल ठीक है सर, बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम बातचीत करने के लिए। तो ये Siddharth Nath Singh जो कि BJP का पक्ष रख रहे थे, उन्होंने कहा कि इसके लिए बाकायदा हम कोशिश करेंगे कि कोई इस भड़कावे में ना आए।